हेलो एवरीवन, आज की इस नए वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। अगर आपने Chhattisgarh Swami Vivekananda Technical University से आपने M Tech, B Tech, P H D कोई भी कोर्स किए होंगे, अगर अभी तक आपने डिग्री नहीं लिए हैं तो दोस्तों आज छोड़ो में हम आपको बताएंगे कि आप ऑनलाइन डिग्री के लिए कैसे अप्लाई करेंगे। पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाला है, तो वीडियो को आपको अंत तक देखना होगा जिससे आपको पूरी जानकारी मिल सके। देन आपको कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना होगा। उसके बाद फ्रेंड आपको गूगल में जाना होगा। उसके बाद फ्रेंड आपको गूगल में सर्च करना होगा CSVTU। सेम आपको इसी प्रकार आपको लिखना होगा फ्रेंड। गूगल में जाने के बाद देखिए फ्रेंड मैं इसी प्रकार से आपको सेम लिखना होगा। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ से सर्च करेंगे। चलिए सर्च करने के बाद फ्रेंड आपको इंटरफेस कुछ इस प्रकार दिखाई देगा। देखिए यहाँ पे शॉर्ट लिखा, उसके बाद लिखा है दोस्तों यहाँ पे छत्तीसगढ़ स्वामी विवेकानंद Technical University, इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको डीजी यूनिवर्सिटी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए फ्रेंड आपके सामने कुछ नया पेज ओपन हो जाएगा। देखिए फ्रेंड यहाँ पे नया पेज ओपन हो चुका है। उसके बाद यहाँ से फ्रेंड आप लॉगिन करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको स्टूडेंट लॉगिन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड आपको अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड यहाँ आपको डालना होगा। तो चलिए मैं अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड यहाँ पे डाल देता हूँ। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड ये नोटिस आ गया, इसको हम कट कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड यहाँ आपको ऑप्शन मिलेगा Degree Certificate के लिए अप्लाई करने का। तो फ्रेंड चलिए हम यहाँ पे Degree Certificate पे अप्लाई पे एक बार क्लिक कर देते हैं। उसके बाद फ्रेंड ये नया पेज ओपन हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड यहाँ पे कुछ कुछ डिटेल आपका यहाँ पे पहले से ऑलरेडी फिलअप हो जाएगा। कुछ कुछ डिटेल को आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा। जैसे फ्रेंड यहाँ पे लिखा है पासिंग ईयर, जो भी आपका पासिंग ईयर होगा आप यहाँ से फिलअप कर लेंगे। तो चलिए मैं अपना पासिंग ईयर यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पे बहुत सारा दिया हुआ है, आपका जो भी पासिंग ईयर होगा आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। जैसा फ्रेंड मेरा है मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे देखिए क्या लिखा है। देखिए यहाँ पे लिखा है स्टूडेंट नेम इन इंग्लिश। तो फ्रेंड आपको अपना नाम यहाँ पे इंग्लिश पे लिखना होगा। तो चलिए मैं अपना नाम यहाँ पे इंग्लिश पे लिख देता हूँ। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा है स्टूडेंट नेम इन हिंदी। तो फ्रेंड आपका नाम यहाँ पे हिंदी पे लिखना होगा। और देखिए फ्रेंड नीचे में क्या लिखा है मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। For Hindi typing please visit and typing your name in Hindi and copy and paste. तो फ्रेंड इस वेबसाइट में आपको जाना होगा। उसके बाद फ्रेंड आपको हिंदी में नाम लिखना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ आपके यार कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर देंगे। तो चलिए फ्रेंड हम इस वेबसाइट पे चले जाते हैं और उसके बाद फ्रेंड हम अपना नाम लिख लेते हैं। तो चलिए इस देखिए यहाँ पे लिखा है, इस पर आपको एक बार क्लिक करेंगे तो फ्रेंड इस वेबसाइट पे चले जाएंगे। चलिए यहाँ पे हम क्लिक करके कर देते हैं। तो देखिए फ्रेंड क्लिक करने के बाद फ्रेंड आपके सामने कुछ इस प्रकार से नया पेज आ जाएगा। तो देखिए फ्रेंड ये नया पेज आ चुका है। तो फ्रेंड इसी में आपको अपना नाम लिखना होगा।
उसके बाद फ्रेंड यहाँ से आपका नाम ऑटोमेटिक इंग्लिश में लिखेंगे तो फ्रेंड आपका नाम ऑटोमेटिक यहाँ पे हिंदी पे आ जाएगा। तो चलिए देखिए फ्रेंड मैं अपना नाम इस प्रकार से लिख रहा हूँ, आप भी इसी प्रकार से अपना नाम लिख लेना। उसके बाद देखिए फ्रेंड आपका नाम हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड यहाँ से आप कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद फ्रेंड यहाँ आपको पेस्ट कर देना होगा। देखिए फ्रेंड मैंने पेस्ट कर दिया है। देखिए फ्रेंड यहाँ पे लिखा है प्लीज़ नोट, तो कृपया ध्यान दें, student name in English, student name Hindi, please will be printed on certificate, please enter correct name without any selection. आपको हिंदी में बता दूं कि छात्र का नाम अंग्रेजी में और छात्र का नाम हिंदी में प्रमाण पत्र मुद्रित किया जाएगा। कृपया बिना किसी अभिवादन के सही नाम दर्ज करें, क्योंकि फ्रेंड जो आपका सर्टिफिकेट बनेगा Degree Certificate, तो फ्रेंड ये आपका नाम दोनों में प्रमाणित रहेगा, एक तो हिंदी में और एक इंग्लिश में। तो फ्रेंड आपका नाम यहाँ पे सही सही लिखिए, कोई भी मिस्टेक ना कीजिए। उसके बाद फ्रेंड देखिए यहाँ पे लिखा है डिलीवरी डिटेल्स। उसके बाद फ्रेंड आपको डिलीवरी में दो ऑप्शन मिलते हैं, offline by post, offline by hand. तो फ्रेंड यहाँ पे मैं बाई पोस्ट करने वाला हूँ। अगर आप बाई हैंड करेंगे तो फ्रेंड आपको इस फॉर्म को फिलअप करने के बाद फ्रेंड अपना पूरा डॉक्यूमेंट लेकर आपको यूनिवर्सिटी जाना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे लिखा है अप्लाइंग इन्फो, यहाँ आपको दो ऑप्शन मिलता है, original first time, duplicate second time. तो फ्रेंड अगर आप फर्स्ट बार है तो आपको ओरिजिनल फर्स्ट टाइम करना होगा। दूसरा ऑप्शन है फ्रेंड अगर आपका डिग्री मार्कशीट कहीं गुम हो गया है, चोरी हो गया, तो आपको डुप्लीकेट सेकेंड टाइम वाला करना होगा। उसके बाद है डिलीवरी टाइप। डिलीवरी टाइप में दो ऑप्शन है, अर्जेंट और नॉर्मल। तो फ्रेंड आपको जो भी चाहिए आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद है एड्रेस लाइन। एड्रेस लाइन में आपका पूरा पता डाल दीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड आपने बाई पोस्ट किया है तो आपका जो Degree Certificate है आपके घर तक पहुँचाया जाएगा, इसलिए फ्रेंड आपका एड्रेस सही सही डालिए, कोई भी मिस्टेक ना कीजिए। देखिए फ्रेंड मेरा दोनों एड्रेस लाइन यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद दोस्तों स्टेट में जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपका जो भी स्टेट होगा आप यहाँ ढूंढेंगे। उसके बाद दोस्तों आपका स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे, आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट होगा इस पर ढूंढेंगे। उसके बाद फ्रेंड उसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे लिखा है ब्लॉक या तालुका, तो फ्रेंड आपका जो भी ब्लॉक या तालुका होगा आप यहाँ से ढूंढेंगे, उसके बाद सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे लिखा है ग्राम पंचायत या विलेज या सिटी, आपका जो भी होगा आप ग्राम पंचायत या सिटी यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। और उसके बाद है फ्रेंड आपका यहाँ पे पिन कोड, आपका एरिया का जो पोस्ट ऑफिस का जो पिन कोड है आप यहाँ पे डाल देंगे। तो चलिए मैं पिन कोड डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे लिखा है रिमार्क। रिमार्क में आपको Degree Certificate किस लिए चाहिए, आपको यहाँ पे रीज़न लिखना होगा, जॉब के लिए चाहिए, कुछ भी चाहिए, आपको यहाँ पे रिमार्क में आपको लिखना ही पड़ेगा। इसको फ्रेंड आपको खाली नहीं छोड़ेंगे, खाली छोड़ेंगे तो आपका फॉर्म फिलअप नहीं होगा, तो आपको यहाँ पे रिमार्क में कुछ भी लिख दीजिए। उसके बाद देखिए फ्रेंड यहाँ पे लिखा है डिग्री फीस डिटेल। देखिए फ्रेंड यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे लिखा है ओरिजिनल एंड नॉर्मल डिग्री, जो कि आपको पाँच सौ रुपये लगने वाला है। दूसरे नंबर पे दोस्तों ओरिजिनल एंड अर्जेंट डिग्री, जो कि आपको दो हज़ार रुपये लगने वाला है। तीसरे नंबर पे दोस्तों डुप्लीकेट एंड नॉर्मल डिग्री, जो कि आपको एक हज़ार रुपये लगेगा। और चौथे नंबर पे है दोस्तों डुप्लीकेट एंड अर्जेंट डिग्री, जो कि आपको तीन हज़ार रुपये लगने वाले हैं। उसके बाद फ्रेंड एक बार चेक कर लीजिएगा आप जो फॉर्म फिलअप किए हैं, आप जो डिटेल फिलअप किए हैं वो सही है कि नहीं, तो एक बार अच्छे से एक बार चेक कर लीजिएगा। चलिए फ्रेंड मैं अपना फॉर्म है वो अच्छे से देख लेता हूँ कि मेरा फॉर्म जो फिलअप किया है वो सही है कि नहीं, डिटेल जो फिलअप किया हूँ तो मेरा जो फॉर्म है वो सही से फिलअप हुआ है, तो मैं यहाँ पे टिक लगा दूंगा टर्म एंड कंडीशन पे। देखिए फ्रेंड उसके बाद फ्रेंड ये ऑटोमेटिक आपका यहाँ पे नाम आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे डेटा आ जाएगा। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे सबमिट करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे सबमिट करने वाला हूँ क्योंकि मेरा फॉर्म यहाँ पे जो फिलअप किया हूँ डिटेल वो सही है। सबमिट करने के बाद देखिए फ्रेंड यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन आ जाएगा। उसके बाद फ्रेंड यहाँ आपको अपना मार्कशीट अपलोड करना होगा सेमेस्टर का, जो कि फ्रेंड यहाँ पे मेरा आठ सेमेस्टर का है, जो कि मेरे को यहाँ पे मार्कशीट अपलोड करना होगा। देखिए फ्रेंड यहाँ पे लिखा है जो भी आप मार्कशीट अपलोड करेंगे वो 200 के बी होना चाहिए, 200 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 200 के बी से कम होना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड मैं अपना सभी मार्कशीट यहाँ पे अपलोड कर देता हूँ। मार्कशीट अपलोड करेंगे, चूज़ फाइल पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपका जहाँ भी आपका मार्कशीट होगा उस फोल्डर को ओपन कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों अपना मार्कशीट सेलेक्ट करके यहाँ से आप अपलोड कर देंगे। तो चलिए मेरा मार्कशीट यहाँ पे मैं ढूंढ लेता हूँ कहाँ पे है। उसके बाद फिर देखिए अपलोड का ऑप्शन में अपलोड करेंगे तो देखिए फ्रेंड यहाँ पे इन्फॉर्मेशन आ जाएगा कि आपका जो मार्कशीट है वो सक्सेसफुली यहाँ पे अपलोड हो चुका है करके। तो फ्रेंड इसी प्रकार से फ्रेंड जितना भी मैं मार्कशीट है सबको यहाँ का करके चलिए मैं अपलोड कर देता हूँ। अगर मार्कशीट देखना चाहते हैं व्यू करके देखिए यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए फ्रेंड आपका मार्कशीट यहाँ पे दिखाई देगा। तो इस प्रकार से अपना व्यू करके चेक कर सकते हैं कि सही मार्कशीट यहाँ पे अपलोड हुआ है कि नहीं। फिर कट कर देंगे फ्रेंड यहाँ से। चलिए यहाँ से कट का ऑप्शन में कट कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद फ्रेंड ये नया पेज ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ आपको मिलेगा आपका एप्लीकेशन नंबर। आप अपने नोटबुक में अच्छे से लिख लीजिएगा, बाद में आपको काम भी आ सकता है। उसके बाद सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से पेमेंट करना होगा। देखिए यहाँ पे आपको पेमेंट करने के लिए आपको credit card, net banking, wallet, UPI इसके थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से मैं अपना क्रेडिट कार्ड से या डेबिट कार्ड से आप जो भी करना चाहते हैं यहाँ से आप कर सकते हैं। तो चलिए मैं, मेरे पास डेबिट कार्ड है तो मैं डेबिट कार्ड से यहाँ पेमेंट करूँगा। पे नाउ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए फ्रेंड कुछ इस प्रकार से होगा। उसके बाद दोस्तों आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिल करना होगा। चलिए मेरे रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ चुका है तो मैं यहाँ पे ओटीपी यहाँ पे फिल कर देता हूँ। उसके बाद फ्रेंड यहाँ हमको मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपका जो पेज है थोड़ा सा लोडिंग लेगा, आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना। उसके बाद दोस्तों डायरेक्ट आप यहाँ पे आ जाएंगे। देखिए फ्रेंड यहाँ आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली हो चुका है। और देखिए फ्रेंड यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर Degree Certificate करके लिखा हुआ है। तो फ्रेंड इस एप्लीकेशन को आप प्रिंट करके अपने पास रख लीजिएगा। देखिए फ्रेंड नीचे आ जाएंगे, नीचे में आपको ऑप्शन मिलेगा प्रिंट करके। अगर दोस्तों आपका जो सिस्टम है वो प्रिंटर से कनेक्टेड है तो आप प्रिंट भी कर सकते हैं, नहीं तो फ्रेंड आप इसको पीडीएफ फाइल में भी सेव करके रख सकते हैं। अभी भी आपको कुछ भी प्रकार के डाउट है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर Video आपको हेल्पफुल लगा हो तो Video को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं फ्रेंड इसी प्रकार की जानकारी अपने चैनल पे अपलोड करते रहता हूँ, जिससे आपको बहुत सारी जानकारी मिलती है। तो चलिए मैं मिलता हूँ नए Video में नई जानकारी के साथ।